हेलो, आज हम इस वीडियो में Java Script में break statement और continue statement क्या होती है इसके बारे में जानेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पे हम break statement इसकी डेफिनेशन जानेंगे। तो इसकी डेफिनेशन है break statement लूप्स और स्विच statement में इस्तेमाल होता है। किसी कारण से अगर लूप से पूरी तरह बाहर निकलना हो, वो भी लूप के सारे इटरेशन के रन किए बिना, तब break statement का इस्तेमाल होता है। इसके बाद हम continue statement इसकी डेफिनेशन जानेंगे। तो ये continue statement की डेफिनेशन है। इसके बाद यहाँ पे Break और continue का यहाँ पे प्रोग्राम है। Write a program to demonstrate the use of break and continue statement. तो इसको हम आगे नोटपैड में करेंगे। तो ये हमने नोटपैड में Java Script का प्रोग्राम लिखा हुआ है, जहाँ पे break statement और continue statement को करेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पे हमने लिखा हुआ है एच टी एम एल, उसके बाद बॉडी, उसके बाद यहाँ पे हेडिंग एच वन यहाँ पे स्टार्ट किया हुआ है। इसके बाद यहाँ पे लिखा हुआ है script language is equal to JavaScript. इसके बाद यहाँ पे variable I is equal to zero. इसके बाद यहाँ पे फॉर लूप यूज़ किया हुआ है, यहाँ पे फॉर लिखा हुआ है। और यहाँ पे ये जो है राउंड ब्रैकेट में हमने लिखा हुआ है I is equal to zero. तो यहाँ पे इनिशियल वैल्यू यहाँ पे हम जीरो लेंगे। इसके बाद सेमीकोलन, इसके बाद i is less than equal to ten, यहाँ पे ये कंडीशन लगाएंगे हम। इसके बाद सेमीकोलन, इसके बाद यहाँ पे आई प्लस प्लस, तो यहाँ पे हम इंक्रीमेंट ऑपरेटर यूज़ करेंगे। इसके बाद राउंड ब्रैकेट को क्लोज करेंगे। इसके बाद यहाँ पे कर्ली ब्रैकेट ओपन करेंगे। इसके बाद यहाँ पे लिखेंगे इफ, इसके बाद यहाँ पे राउंड ब्रैकेट में लिखेंगे i is equal to three, curly bracket के अंदर हम लिखेंगे Break। इसके बाद इसके नीचे लिखेंगे डॉक्यूमेंट डॉट राइट और यहाँ पे लिखेंगे दी नंबर इज और यहाँ पे प्लस आई। इसके बाद यहाँ पे नीचे लिखेंगे डॉक्यूमेंट डॉट राइट, यहाँ पे Break कमांड यूज़ करेंगे। इसके बाद कर्ली ब्रैकेट ये क्लोज की। इसके बाद यहाँ पे स्क्रिप्ट को बंद करेंगे, हेडिंग को बंद करेंगे, बॉडी को बंद करेंगे, एच टी एम एल को बंद करेंगे। तो यहाँ पे ये देखो, यहाँ पे variable i is equal to zero लिया हुआ है और यहाँ पे फॉर लूप का यूज़ किया हुआ है। और यहाँ पे ये देखो इनिशियल वैल्यू जो है वो जीरो है। इसके बाद ये कंडीशन लगी हुई है। इसके बाद यहाँ पे इंक्रीमेंट ऑपरेटर यूज़ किया हुआ है और इसके बाद ये देखो यहाँ पे इफ ये यूज़ किया हुआ है और यहाँ पे i is equal to three. तो थ्री का मतलब ये है कि यहाँ पे हमें नंबर जो शो करेगा वो जीरो वन टू ये नंबर शो करेगा। यहाँ पे थ्री नंबर यहाँ पे हमें शो नहीं करेगा। इसके बाद हमने यहाँ पे लगाई हुई है Break। तो कंडीशन क्या लगाई थी हमने, i is less than equal to ten.
अगर हम Break नहीं लगाते हैं तो ये सारे नंबर हमें शो करेगा, जैसे वन टू, उसके बाद ये थ्री शो नहीं करेगा, उसके बाद four five six seven eight nine ten ये नंबर हमें शो करेगा। लेकिन हमने यहाँ पे break statement यूज़ कर दी है, तो इसका मतलब ये है कि हमें यहाँ पे जो नंबर शो करेगा वो ज़ीरो वन टू ये नंबर हमें शो करेगा। इसके बाद इसको हम यहाँ पे सेव करेंगे। ये देखो फाइल पे गए, सेव एज पे गए, सेव एज पे जाने के बाद इसको डेस्कटॉप पे सेव करेंगे, डेस्कटॉप। इसके बाद यहाँ पे फाइल नेम देंगे, हमने फाइल नेम दिया ए एस, इसके बाद डॉट एच टी एम एल। इसके बाद इसको सेव कर देंगे। सेव करने के बाद इसको मिनिमाइज़ करेंगे। ये देखो यहाँ पे ये आ गया है, इसको हम यहाँ पे ओपन करेंगे, प्रिंट होके आ गया है। यहाँ पे ये देखो द नंबर इज़ ज़ीरो, इसके बाद वन, इसके बाद यहाँ पे टू आ गया। क्योंकि यहाँ पे हमने लिखा हुआ I is equal to three, तो यहाँ पे हमें नंबर जो है ज़ीरो वन और उसके बाद टू ये नंबर शो करेगा। अगर हम यहाँ पे ये देखो यहाँ पे थ्री की जगह फोर लिख देते हैं तो यहाँ पे हमारे पास आउटपुट आएगी ज़ीरो वन टू थ्री। ये देखो यहाँ पे इसको करके देखते हैं, यहाँ पे थ्री की जगह हमने लिखा फोर, ये फोर लिखा। फोर लिखने के बाद इसको हम सेव करेंगे, ये सेव पे क्लिक किया। सेव पे क्लिक करने के बाद जब हम इसको रिफ़्रेश करेंगे तो रिफ़्रेश करने के बाद हमारे पास कितने नंबर आ जाएंगे, ये देखो ज़ीरो वन टू और थ्री भी आ जाएगा। ये देखो इसको करके देखते हैं, यहाँ पे इसको रिफ़्रेश करेंगे, ये रिफ़्रेश किया, रिफ़्रेश करने के बाद ये देखो यहाँ पे नंबर आ गया द नंबर इज़ थ्री, तो यहाँ पे ये फोर नंबर यहाँ पे आ गए। इसके बाद यहाँ पे ये देखो variable I is equal to zero लिखा हुआ है, तो जीरो की जगह अगर हम यहाँ पे लिखेंगे टू, ये टू, इसके बाद यहाँ पे भी टू करेंगे, ये देखो टू किया। टू करने के बाद यहाँ पे I is equal to four यही रहने देंगे, तो हमारे पास जो नंबर आएंगे वो आएंगे टू थ्री, ये टू और इसके बाद थ्री। इसको यहाँ पे करके देखते हैं, यहाँ पे इसको सेव किया, ये सेव किया, इसके बाद इसको रिफ़्रेश करते हैं, ये रिफ़्रेश किया तो ये देखो यहाँ पे दो नंबर आ गए, एक टू और इसके बाद एक थ्री। इसके बाद फिर हम यहाँ पे वेरिएबल को ज़ीरो करते हैं, यहाँ पे इसको ज़ीरो किया और यहाँ भी इसको ज़ीरो किया। इसके बाद यहाँ पे इसको थ्री करेंगे, ये थ्री किया। थ्री करने के बाद ये break statement है, Break की जगह हम यहाँ पे continue statement यूज़ करेंगे। Break को यहाँ पे मिटाते हैं, ये मिटाया, मिटाने के बाद यहाँ पे लिखेंगे continue. लिखने के बाद जब हम इसको सेव करेंगे, सेव करने के बाद इसको जब हम रिफ़्रेश करेंगे तो हमारे पास जो नंबर है वो आ जाएंगे ज़ीरो वन टू और यहाँ पे थ्री नहीं आएगा। थ्री के बाद ये अगले जितने भी नंबर है वो हमें शो करेगा। तो अगले जो नंबर है four five six seven eight nine ten, ये नंबर हमारे पास आ जाएंगे। यहाँ पे थ्री नंबर शो नहीं होगा। तो इसको हम यहाँ पे करके देखते हैं, इसको फाइल पे जाएंगे, और यहाँ पे सेव करेंगे। सेव करने के बाद इसको यहाँ पे रिफ़्रेश करेंगे। तो रिफ़्रेश करने के बाद ये देखो यहाँ पे ये प्रिंट होके आ गया। यहाँ पे ये देखो नंबर, स्टार्टिंग जो नंबर है ये देखो I is equal to zero, यहाँ पे इनिशियल वैल्यू जो है ज़ीरो है, तो ये यहाँ पे ज़ीरो से स्टार्ट हुई है। इसके बाद यहाँ पे वन टू और यहाँ पे ये देखो थ्री लिखा हुआ है, तो यहाँ पे थ्री ये नहीं आया। इसके बाद continue किया हुआ है, क्योंकि continue कहाँ तक जाएगा ये, I is less than ten, तो टेन जो है ये देखो four five six seven eight nine ten, ten तक आ जाएगा। तो इसको बोला जाता है continue statement. तो इस तरह से break statement और continue statement JavaScript में काम करती हैं। तो इस वीडियो में हमने break statement और continue statement के बारे में जाना। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ सब्सक्राइब my channel.